ये बिल्कुल फ्री है।
Subscribe करिए हमारे H T news channel को और दबाइए इस घंटे को ताकि आपको मिलती रहे हमारी ताज़ी खबरें।
मनुष्य अपने हाथों से नहीं बल्कि अपने दिल से पेंटिंग करता है। एक मूर्ति बनाने वाला मूर्तिकार उसे अच्छे से अच्छा आकार देने की कोशिश करता है। चित्र एक कविता है जिसे शब्दों की कोई आवश्यकता नहीं होती। एक चित्र बनाने वाले को अपने कानों से चित्रकारी करनी चाहिए और अच्छा लिखने वाले एक राइटर को अपनी आंखों से लिखना चाहिए। क्या नाम है आपका?
राजेंद्र प्रसाद।
तो कहाँ के रहने वाले हैं आप?
आ, मैं रहने वाला लखनऊ लखनऊ का ही हूँ और यहीं पढ़ाई किया था, तब से यहीं हूँ।
हाँ हाँ हाँ। हाँ, तो जैसे ही आप आर्ट बना रहे हैं तो ये आर्ट आपकी क्या चीज़ दर्शाना चाह रही है?
यहीं पे बुद्धा के लाइफ पे हम काम करते हैं।
बुद्धा की लाइफ पे।
लाइफ पे, हाँ, उन्हीं की लाइफ पे, उन्हीं की लाइफ से जुड़ी हुई चीज़ें और अपने तरह का बुद्धा प्रस्तुत करने की कोशिश करते हैं।
हम्म
मतलब बुद्धा सभी लोगों ने, बहुत सारे कलाकारों ने बनाया, सबके अपने अपने झलक मिलते हैं बुद्धा में।
हम्म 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 हम्म,
वैसे ही मेरे अपने स्टाइल में बुद्धा का झलक अलग है।
अच्छा, तो आप कितने सालों से पेंटिंग कर रहे हैं?
आ, पेंटिंग तो मैं जब यहाँ पढ़ने आया उसके पहले से भी कर रहा था, लखनऊ आर्ट्स कॉलेज में।
हम्म।
आ, करीब इंटरमीडिएट के बाद, इंटरमीडिएट से ही हमारा ड्राइंग शुरू कर दिया।
कहीं ना कहीं आप कला में खो चुके हैं, इस वजह से आपको अपने कला के बारे।
नहीं, अब इतना नहीं, सब ध्यान है कला में खोने का।
हाँ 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 हाँ।
खोना क्या है, उसी में ढूंढते रहते हैं हम, कहीं कहीं नहीं खोए हैं, हम तो कला में ही तलाश कर रहे हैं, जो मिल जाए उसको।
हम्म। तो ये चीज़ आपकी पेंटिंग क्या चीज़ दर्शाना चाह रही है, थोड़ा सा हमारे दर्शकों को बताइए।
हमने आपको बताया ना कि बुद्धा की लाइफ पे जुड़े हुए जो मेडिटेशंस हैं और उनके आशीर्वाद आशीर्वचन का जो आशीर्वाद देने का, जग कल्याण की जो भावना थी, उसी को प्रस्तुत करते रहते हैं स्टेप बाय स्टेप।
हाँ हाँ हाँ। हम्म।
मतलब जो हमारे उसमें जहन में आ जाता है उसको प्रस्तुत करते हैं और बुद्धा के ही लाइफ से संबंधित सारे चित्र बना रहे हैं अभी।
तो सर कितनी देर से ड्राइंग बना रहे हैं आप?
ये तो स्टार्ट किया कल से, कल मॉर्निंग से।
कल से। तो ये यानी कि पेंटिंग आपकी क्या चीज़ दर्शाना चाह रही है?
ये सीरीज जो मेरा चल रहा है इसका जेंडर इश्यूज पे मैं अक्सर काम करता हूँ, तो उसी का एक पार्ट लेकर यहाँ भी मैं काम करना चाह रहा हूँ।
हाँ।
जो एक तो समाज जो है देवी पूजा करता है, लेकिन जब नारी सम्मान की बात आती है तो उसको भूल जाता है। तो मैं यही मैसेज देना चाहता हूँ, यदि तुम देवी आ, आ, पूजा करते हो, आ, धन की लक्ष्मी की पूजा करते हो, दुर्गा की पूजा करते हो, तो नारी का भी आप सम्मान करो।
हम्म हम्म हम्म
क्यों वहाँ भेदभाव होने लगता है? और समाज में बहुत से गलत मैसेज भी हैं, तो उसको मैं नकारात्मक और सकारात्मक की तरफ ले जाना चाहूँगा।
हम्म।
बहुत सारी घटनाएं घटनी उसको मैं नकार देता हूँ, लेकिन उसमें से अच्छा अच्छी चीज़ें कैसे समाज तक पहुँचे इस पेंटिंग के माध्यम से मैं दिखाना चाहता हूँ।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम नवल किशोर है और मैं दिल्ली से आया हुआ हूँ।
हम्म दिल्ली से आए।
हाँ।
तो यहाँ सर जो आपके पीछे ड्राइंग बनी हुई है तो ये क्या चीज़ दर्शाना चाहती है?
हाँ, ये ये मैंने इसमें एक एंजल बनाई है, जो एंजल है और जो यहाँ पर हम लोग छप्पन फाउंडेशन डे स्टेट ललित कला अकादमी का हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो इसमें ये एक एंजल एक सेलिब्रेशन में आई है, तो एंजल इन ए सेलिब्रेशन इधर ये टॉपिक है इस पेंटिंग का।
हाँ। हम्म
और वो एंजल एक देवदूत अपना एक कपल के साथ मिलकर यहाँ पर फाउंडेशन डे में सेलिब्रेशन में पार्टिसिपेट करने आए हैं।
हम्म
तो ये क्योंकि ये छप्पन सेलिब्रेशन हो रहा है स्टेट ललित कला अकेडमी का, और इसमें डिफरेंट डिफरेंट तरीके के लोग आए हैं, डिफरेंट डिफरेंट तरीके की यूनिवर्सिटी के यंग कलाकार आए हैं, तो उसमें वो भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं।
हम्म
हमारे दस कलाकार जो इंडिया के आए हैं वो भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो इनका एक जो एक सामंजस्य है वो बहुत अच्छा है, और उसको एंजॉय करने के लिए मैंने देवदूत से अपने एंजल बुलाए हुए हैं कि वो भी यहाँ पर आकर एंजॉय करें, क्योंकि ये स्टेट ललित कला अकेडमी का एक बहुत बड़ा और बहुत अच्छा प्रयास है जो मुझे लगता है शायद हम लोग इसमें पहली बार पार्टिसिपेट कर रहे हैं।
हम्म
हाँ
तो सर ये आप अभी एक और पेंटिंग बना रहे थे, तो ये भी एंजल से ही रिलेटेड?
हाँ, ये ये भी इसका दूसरा ही रूप है। और इसमें भी जो हम लोग एक आर्ट, फाइन आर्ट्स, जो एक ललित कला की चीज़ें हैं, ललित कला में म्यूजिक और फाइन आर्ट्स और परफॉर्मिंग आर्ट्स, इन सबको लेकर एक सामंजस्य को लेकर हम दूसरी पेंटिंग्स तैयार कर रहे हैं। लेकिन वो होगी सेलिब्रेशन भाई, क्योंकि यहाँ पर हम लोग उत्सव बना रहे हैं और एक कोई भी कला, कोई भी कलाकार जिस एटमॉस्फेयर, जिस माहौल में रहता है, वही उसको उसके साथ वो एंजॉय करना चाहता है।
चलिए। हम्म।
और ये यहाँ का जो माहौल है वो सिर्फ एक उत्सव का माहौल है। हर तरफ हर तरफ जो है कला की बात हो रही है, कलाकार बैठे हुए हैं, कला और कला जो है बिखरी हुई है। तो उस कला के साथ एक जो आम आदमी आ रहा है वो भी कितना एंजॉय कर रहा है, वो सब इस पेंटिंग्स में दर्शाया जाएगा।
यहाँ पे जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे कुछ कप्स, पॉट्स, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ये आप लोगों को लग रहा होगा कि रेडीमेड है कि क्या है, लेकिन ये हैंडमेड है। आइए इनसे पूछते हैं जो इनके कलाकार हैं, जानते हैं इसके बारे में। क्या नाम है आपका?
रमेश कुमार पटेल।
तो ये जो आपने यहाँ पे रखा हुआ है ये सब कैसे बनाए गए हैं?
जी, कुछ तो व्हील पे बनाए गए हैं और कुछ हाथ से बनाए गए हैं।
हाथ से।
हाँ।
तो कहाँ पे बनाए गए हैं?
और मेरे तो काम बी एच यू के हैं और मैं एक्स्ट्रा काम भोपाल में किया हूँ, भारत भवन में, तो वो वर्क है।
हम्म हम्म तो यहाँ पे इस चीज़ को आप कला के रूप में देते हैं कि ये आपका जो ड्राइंग भी है इसको भी?
सब कला ही है, पेंटिंग हो चाहे सेरामिक हो।
तो जैसे नहीं आपके बैकग्राउंड में जैसे कोई जेंट्स और लेडीज़ जो नज़र आ रहे हैं, तो ये पेंटिंग क्या कहती है?
हाँ। अब देखने वाले का नज़रिया अलग अलग होता है और कलाकार क्या सोच के बना रहा है वो उसका मत जब सुनेंगे तो पता चलेगा।
हम्म
हम देखेंगे तो कुछ और सोचेंगे, कलाकार और सोच के बनाया है।
हम्म
तो अगर कलाकार से बेसिकली मिल के हम बात करेंगे तो चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी, ऐसे नहीं पता।
हम्म तो आप कहाँ से आए हैं?
मैं वाराणसी से आया हूँ, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी।
तो आपकी कोई बनाई हुई है यहाँ पे ड्राइंग है?
ड्राइंग पेंटिंग भी है।
ये है, तो ये क्या चीज़ दर्शाना चाहती है?
ये बनारस में बहुत सारे मंदिर हैं वहाँ पर, और मंदिर में चुनरी भी बहुत सारे लट बांधे हुए होते हैं और घंटियाँ बहुत ज़्यादा लगे, तो मैं उनसे इंस्पायर होकर पेंटिंग बनाया हूँ।
तो ये किस चीज़ से बनी है?
ये भी
नहीं नहीं, मैं मैंने क्या पता नहीं। अच्छा, आप पूछ लीजिए उससे।
अच्छा, आप आ जाइए, आ जाइए, कोई वो नहीं है।
आप बता।
नहीं, ये अनंत,
क्या नाम है आपका? तो ये किस चीज़ से बनाई गई है?
ये तो सैंड यूज़ किया है।
सैंड।
हाँ, मेनली ये फॉर्म को लेके मैंने किया था। जो हमारे यहाँ ट्रेडिशनली तिलक की एक प्रक्रिया है ना, हिस्टोरिकल हमारा कल्चरल रूटेड है कि हम अलग तरह के तिलक लगाते हैं, उससे अलग इम्पैक्ट रहता है।
हम्म हम्म
और उसे जैसे आप दसनामी अखाड़े में हैं, किस अखाड़े से आप बिलोंग करते हैं, तो तिलक रिप्रेजेंट करता है उस बात को। तो उसको लेके मैंने एक रिसर्च की कि इस फॉर्म के साथ कैसे हम प्ले कर सकते हैं, तिलक से आइडेंटिफिकेशन में जो चेंजेस होते हैं ना, उसको रिप्रेजेंट करने का प्रयास किया।
हम्म
इसलिए मेनली मैंने एक कलर लेके, हाँ नहीं, ये मेरी तो यही पेंटिंग है अभी यहाँ पे डिस्प्ले, यहाँ पे और ड्राइंग है और बाकी लोगों की है, जैसे घाट की है, कुछ हमारे सर की है, जो बनारस के एसेंस को थ्रू कलर, जो वहाँ का कलर है हमारा, कि भगवा कलर है, जो सिटी ऑफ होली सिटी का एक वो है ना, और एक आग है वहाँ पे जो महाश्मशान कहा जाता है, तो उसकी आग को लेके हमारे यहाँ काम करते हैं लोग, और उसके इंस्पिरेशन अलग अलग ड्रॉ करते हैं।
तो यही आपने पेंटिंग बनाई है कि कुछ और भी पेंटिंग आपकी है? हम्म हम्म
जो हमारे बच्चे भी हैं, जो मतलब जो हमारे साथ के वो जूनियर हैं, जो और लोग भी हैं, तो वो वहीं से ड्रॉ करते हैं।
हम्म हम्म
कोई मॉन्क से, कोई साधु से, सन्यासियों से, तो कोई रंग से, कोई वहाँ के आर्किटेक्चर से इंस्पिरेशन लेता है, तो उस तरह का काम करते हैं वहाँ पे लोग।
हम्म हम्म। यहाँ पे आइए कुछ लोगों से और मिलते हैं, कुछ कला से और रूबरू होते हैं। क्या नाम है आपका?
सर मेरा नाम मनीष देव है।
तो यहाँ पे जैसे बहुत सारे चित्र आपके लगे हुए हैं, तो ये, ये कहाँ का चित्र है ये?
जी सर। ये ये रूमी गेट का है।
रूमी गेट का है। तो किसने बनाया है इसे?
जी। ये वंदना टंडन ने बनाया है, जो यहाँ पे एकेडमी में ही स्टूडेंट हैं।
हाँ,
इन्होंने ये पेंटिंग सेरेमिक से बनाई है, कोन से, और कॉफ़ी से कलर किया है।
कॉफ़ी से।
जी सर।
तो यहाँ पे जैसे कोई ऐसा चित्र है जो आपने डिज़ाइन किया हो
जी सर, ये है एक हमारी एक कुड़िया घाट।
यहाँ पे? हाँ।
जी सर, ये कुड़िया घाट के पिलर्स हैं और इसको हमने ऑयल कलर से किया है।
हम्म हम्म
और एक हमारी ये पेंटिंग है, ये ओल्ड मास्टर की है, इसको भी हमने ऑयल कलर से किया है।
और ये आपने खुद ही बनाया है।
जी सर।
तो यहाँ पे थोड़ा सा इस चीज़ को, पेंटिंग को मैं अपना कैमरामैन से कहूँगा कि दिखाएं कि बहुत ही खूबसूरत पेंटिंग बनी हुई है जिसको शायद शब्दों की ज़रूरत नहीं है। तो मैम आपका क्या नाम है?
फैज़ी खान।
तो आप कहाँ की रहने वाली हैं?
मैं उन्नाव के रहने वाले हैं।
तो आपके द्वारा यहाँ पे कोई पेंटिंग लगाई गई है?
जी, ये मेरी पेंटिंग्स है।
ये इनके द्वारा भी आप एक पेंटिंग आर्ट की हुई देख रहे हैं। तो मैम ये पेंटिंग क्या कहना चाहती है आपकी
ये पेंटिंग मैंने गांव के थ्रू पे बनाई है।
गांव के?
गांव
तो ये
आज भी औरतें पानी भरती हैं और अपना घर चलाती।
हम्म कोई और सी पेंटिंग आपके?
नहीं, ओनली मेरी यही पेंटिंग है तो ये मेरी पेंटिंग इसी सिक्स मंथ में जो मैं एकेडमी में करती थी उसी में मैंने बनाई है।
ये आपने पेंटिंग कब बनाई थी? हम्म जगत गुरु रामभद्राचार्य दिव्यांग विश्वविद्यालय से भी एक दिव्यांग ने यहाँ पे पेंटिंग बनाई हुई है। आइए उनसे बात करते हैं कि आखिर उन्होंने ये पेंटिंग किस तरीके से बनाई है। तो क्या नाम है आपका?
मेरा नाम बसंत लाल सिंह है।
तो यहाँ पे जैसे कि इन्होंने कौन सी पेंटिंग बनाई है,
सर ये राधा कृष्ण के creative painting Gaukaran Patil.
इनका क्या नाम है? Gaukaran Patil.
Yes yes
तो इन्होंने ये पेंटिंग बनाई है। तो यहाँ पे ये पेंटिंग इन्होंने किस तरीके से बनाई है?
sir Radha Krishna को क्रिएट करके उनके मतलब कि जीवन पर बनाए हैं।
हम्म हाँ,
बहुत सारी पेंटिंगें बनाए हैं, मतलब यहाँ पर एक ही पेंटिंग आई हुई है।
अच्छा। तो ये पेंटिंग क्या दर्शाना चाहती है?
सर राधा कृष्ण के को
हम्म इधर देख के।
राधा कृष्ण और क्रिएट करके बनाया, मतलब कि उनका जो भाव होगा उतना हम लोग नहीं बना बता पाते हैं और अपने से ही
हम्म तो आप इस पेंटिंग पे क्या कहेंगे?
तो बोल नहीं पाते हैं। बैठ कर के बताएंगे, हाँ साइन साइन से बताएंगे कि क्या बताएं।
यहाँ पे शायद कुछ दिखाना चाहते हैं कि देखिए साइन कुछ दिखा रहे हैं।
लैपटॉप भी चला लेते हैं, लैपटॉप पे ये यूज़ हुए हैं लैपटॉप। और अभी इनके ज्वाइन लेटर भी आया है
हम्म
वो उस समय युवा दिवस पर।
हम्म
हाँ, और एक पेंटिंग है, ये पेंटिंग बनाई गई है ये हैंडीकैप किरण भारद्वाज ने।
ये पेंटिंग किसने बनाई है? तो यहाँ पे है ये।
ये यहाँ पे नहीं है, लेकिन यहाँ की वहाँ पेंटिंग आई है जो हाथों से ही बनाई गई है, जो ब्रश का यूज नहीं किया गया है।
हम्म का ये हैं, तो इनसे भी बात करेंगे। इनके पीछे आप बैकग्राउंड में देख रहे होंगे कुछ महात्मा बुद्ध जी की ड्राइंग है। तो क्या नाम है आपका?
मेरा नाम शशि शेखर है।
हम्म
मैं महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ गंगापुर परिसर का छात्र हूँ।
तो यहाँ पे आप जैसे कि ये सब पेंटिंग लगी हुई है, तो आप ही लोगों द्वारा बनाई गई है कि अन्य किसी ने बनाई है?
हमारी भी बनाई गई है, हमारे सीनियर्स की भी।
आपकी बनाई हुई कौन सी पेंटिंग है यहाँ पे?
हमारी कृति ये सामने की कृति बनाई गई है।
तो ये पेंटिंग जैसे कि एक यानी कि बुद्धा जी इसमें नज़र आ रहे हैं, उनके शिष्य कोई उनकी तरफ देख रहे हैं तो उपदेश दे रहे हैं।
हाँ, वो अपने शिष्यों को उपदेश दे रहे हैं।
और जो नीचे पेंटिंग है ये,
ये अवघड़ नृत्य ये काशी के ऊपर विशेष फोकस करके बनाया गया है।
हम्म
वहाँ पे साधु साधु के नृत्य का को लेकर के बनाया गया है ये।
साधु साधु के।
क्या नाम है आपका?
सर मेरा नाम ब्रिजेश यादव है और मैं हम भी मेरा ही स्टॉल है।
तो कहाँ से आप आए?
मैं महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ गंगापुर परिसर से हूँ और ये हमारा फोटोग्राफी है।
हाँ हाँ हम्म ये आपकी फोटोग्राफी है।
जी, ये हमारा फोटोग्राफी है।
हम्म तो ये जैसे कि आपने वाइल्ड एनिमल लाइफ और सारी चीज़ें यानी कि हर
और जी जी हाँ, हमने एक्चुअली वाइल्ड लाइफ पे, डेली लाइफ पे और जैसे कुछ घाट वगैरह हैं बनारस के, जो चीज़ उन सब पे फोटोग्राफी किया हुआ है।
हम्म हम्म
जैसे डेली लाइफ में अभी हमारा फोटोग्राफी देख सकते हैं घोड़े का, और ये वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी पे है।
हाँ हाँ हम्म हम्म तो ये वुडी आपकी लखनऊ की है?
हाँ, ये लखनऊ की है, ये आपका यहाँ इमामबाड़ा के बाहर का सीन है वो।
हाँ हाँ
और ये अर्जुन भैया हैं जिनका ये घाट का।
हाँ। तो यहाँ पे जैसे ये आपका ये लगाए हुए हैं, तो ये स्केच किए हुए हैं कि आपके हैंडमेड है?
नहीं, हैंडमेड काम है, घाट पर ऑन the spot काम किया गया वाटर कलर मीडियम में।
अच्छा, यानी कि वहाँ पे बैठ के आर्ट की गई है।
बैठ गया जी जी जी, वहाँ पे की गया।
यहाँ पे आइए देखते हैं, कुछ अच्छी चीज़ मिली है कि बनारस के जो पूरे घाट हैं वहाँ की कुछ ड्राइंग हुई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा जितना ये आपका बैकग्राउंड में आप देख रहे हैं, तो ये वाटर कलर से आपने पेंटिंग की है? Water colour, हाँ
water colour है, ऊपर कुछ काम ऑयल कलर में है, एक्रेलिक में भी है, वहाँ पे कुछ एक्रेलिक एब्स्ट्रैक्ट काम है, बाकी कुछ स्केच और मार्कर से भी है।
हाँ,
ये सब वाटर कलर हैं, सब वाटर कलर हैं।
ये सब वाटर कलर है।
ये काम पेन का है, पेन से है, कलर पेन से।
तो ये ये पेन का है। तो ये जैसे कि आपका ये सब चित्र हैं, तो ये सब क्या वहाँ के?
जो वहाँ के जो साधु संत हैं उन सब पे है आधारित है।
हाँ हाँ
पूरा बनारस को लेकर थीम पे काम किया गया है।
और सर नीचे इंस्टॉलेशन भी इंस्टॉल किया गया है और
हाँ
जो महात्मा गांधी।
पेपर कप से महात्मा गांधी का पोर्ट्रेट बनाया गया है।
हाँ, वो तो मैंने देखा है अभी।
वो हम ही लोग के दौरान बनाया गया है।
हम्म हम्म
हम हैं, ये अर्जुन हैं, सौरभ हैं, ब्रिजेश हैं, शशि शेखर हैं। इन लोगों ने रात भर जाग के उस इंस्टॉलेशन को वाराणसी से पूरा विद्यापीठ में वो लगा हुआ था, आर्ट फेयर हुआ था वहाँ पे, और वो वहाँ से यहाँ लाया गया है पूरे ट्रैवल करके, और उसको रात भर में हम लोगों ने खड़ा किया।
हम्म हम्म।